हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो आके बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो में भैया आप बात करने वाले हैं, मुद्दे का नाम है वो जिसकी बारी यूनिट टेस्टिंग के बाद आती, तुरंत आती, जिसका नाम है Integration Testing। इससे जुड़े हुए बहुत सारे विविध विविध प्रकार के जो प्रश्न आपके दिमाग में होंगे उनका उत्तर देने का प्रयास मैं इस वीडियो के माध्यम से करने वाला हूं। तो भैया देखो, टेस्टिंग तो होने वाली है, भरपूर होने वाली है। नाम है इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन इससे आपके दिमाग में क्या आता है? I know बहुत सारे डरावने ख्याल आते हैं, जो कि मैथमेटिक्स में जो इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन वाला टॉपिक था उसका ये इंटीग्रेशन से कोई लेना देना नहीं है, डरने की कोई जरूरत नहीं है। सिंपल फंडा, उसको और मैं सिंपल करके बताने वाला हूं। तो देखो यार, फंडा क्या है, सिंपल है कि आपको अभी देना है एंड सेमेस्टर एग्जाम। अभी तक तो यूनिट टेस्ट दे रहे थे आप, मॉड्यूल टेस्ट दे रहे थे, अब देना है एंड सेमेस्टर एग्जाम। अब एंड सेमेस्टर एग्जाम में जो सिलेबस है उसमें सारे के सारे मॉड्यूल डाल दिए, सारे के सारे यूनिट डाल दिए, इंटीग्रेट कर दिए, and now the test is perform, that is integration testing. ये सिंपल भाषा में रिलेटेबल एग्जांपल मैंने दिया। टेक्निकली अगर बात की जाए तो होता क्या है, अभी तक आपने जो अपने यूनिट्स थे, जो मॉड्यूल्स थे, जो डिफरेंट फंक्शनलिटीज प्रोसीजर्स थे, उनको अलग-अलग आपने यूनिट कंसिडर किया, अलग से उनको क्या बोलते हैं आइसोलेट करके उनके ऊपर भैया टेस्टिंग परफॉर्म किया, क्या-क्या कमियां हैं, खामियां, खूबियां, ये सब कुछ आपने देखा। ओके, अब ये जो अलग-अलग यूनिट टेस्टिंग हुए हैं इनको आपको जोड़ना है। क्या करना है? इंटीग्रेट करना है। और इंटीग्रेट करने के बाद आपको ये समझना है कि भैया ये वाली जो एक यूनिट है और ये वाली जो यूनिट है, अगर ये इंटीग्रेट हो जाए, अगर ये आसपास आ जाए, अगर ये आमने सामना अगर इनका हो जाए, तो इनके बीच में इंटरेक्शन कैसा होगा, इनके बीच में इंटरेक्शन कैसा होगा, जो भी इंटरेक्शन होगा will it be efficient, इनके बीच का इंटरफेस कैसा होगा, ये सारी तमाम चीजें जो है आप यहां टेस्ट करने की कोशिश करते हो। तो जो भी डेटा फ्लो होगा, बराबर, जो भी डेटा इंटरेक्शन होगा वो कैसा होगा, and that is what we are actually trying to check in integration कि भाई साहब आखिरकार मुद्दा यही है कि अगर ये मॉड्यूल्स एक साथ आ जाए तो क्या काम कर पाएंगे या नहीं, जो फंक्शनलिटीज एक्सपेक्टेड है ये पूरे सिस्टम से क्या वो डिलीवर कर पाएंगे या नहीं। तो डिपेंड करता है ऑब्वियसली कि ये प्रॉपर वे में इंटीग्रेटेड है या नहीं। अगर गलत तरीके से इनका इंटीग्रेशन कर दिया तो ऑब्वियसली वो पकड़ में आ जाएगा Integration Testing में कि हाँ भैया इन यूनिट्स का इंटीग्रेशन जो है, इंटरेक्शन सही तरीके से नहीं हो रहा है, इंटरफेस गलत बैठ गया है। तो ये चीजें आपको यहां पे जो है एक्सप्लोर होंगी, यहां पे उन चीजों का उत्तर आपको इस टेस्टिंग के माध्यम से मिलने वाला है। एंड ऑब्वियसली जैसे मैंने बताया शुरुआती स्टेटमेंट में, आफ्टर यूनिट टेस्टिंग, ये टेस्टिंग कब परफॉर्म की जाती है, एक बार आपके यूनिट टेस्ट परफॉर्म हो जाए उसके बाद आप उनको इंटीग्रेट करते हो और फिर Integration Testing जो है उनके ऊपर जो परफॉर्म है वो की जाती है। बट बिफोर सिस्टम टेस्टिंग, ये चीज आपकी सिस्टम टेस्टिंग से पहले परफॉर्म की जाती है। इसके बारे में भी डिस्कशन अपन और डिटेल में करेंगे आगे आने वाले वीडियोस में।
बात करते हैं अभी टाइप्स की। टाइप्स के थ्रू आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ जाएंगी, जैसे कि बिग बैंग भैया interaction testing. Big bang, big bang मतलब क्या यहां पे हो रहा है, सिंपल है बहुत। ये जो बिग बैंग integration Testing है बड़ी सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका है कि जहां पे वो सिंपली कह रहा है कि आपके जितने भी मॉड्यूल्स हैं, यूनिट्स हैं, उनको एक साथ रख लो, कलेक्ट कर लो और उनको इंटीग्रेट कर लो और उनके ऊपर टेस्टिंग परफॉर्म करो, बस सिंपल इतना वो कहने की कोशिश कर रहा है। जो कि एक डिफॉल्ट डेफिनेशन आपकी Integration Testing की कहती है, वही यहां पे आपको परफॉर्म या इंप्लीमेंट होते हुए देखने को मिल जाएगा एक साथ इकट्ठा वन शॉट में भैया यहां पे आप टेस्टिंग कर लो। ये सारी तमाम चीजें जो है वो बिग बैंग के थ्रू आपको पता चलेंगी। लेकिन एक दिक्कत है भाई यहाँ पे, मतलब क्या होता है ना कि अगर आप जब सारे के सारे अपने जो यूनिट्स है एक साथ यहाँ पे आप टेस्टिंग के लिए इंटीग्रेट कर देते हो और अगर मान लीजिए कोई डिफिकल्टी, कोई बग, कोई एरर अगर आ जाता है तो, तो फिर ऐसे हालात में भैया बहुत वो क्रूशियल या क्रिटिकल या डिफिकल्ट सिचुएशन हो जाती है कि भाई अब क्या करें, कि कहां से ये एरर जनरेट हुआ है, कहां को ये बिलोंग करता है, कौन से मॉड्यूल से ये जनरेट या बिलोंग करने वाला है, ये फाइंड आउट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। यानी कि इस बग को भी, एरर को भी फिक्स करना बहुत ज्यादा खर्चालू, एक्सपेंसिव प्रोसेस बन जाती है। तो ये एक भैया ड्रॉबैक आप देख सकते हो जो कि इस simple straight forward big bang integration testing का है। और ये बेसिक मुद्दा आपको समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं अगले टाइप के ऊपर, टॉप डाउन। जी हाँ, जैसा नाम वैसे ही काम, टॉप डाउन Integration Testing. तो यहां पे आप क्या करते हो, आपके पास कुछ मॉड्यूल्स होंगे, कुछ यूनिट्स होंगे जो कि हाई लेवल यूनिट्स होंगे, कुछ लो लेवल यूनिट्स होंगे, बराबर है। तो आप मूव कैसे करते हो, आप मूव करते हो हाई लेवल यूनिट्स से लो लेवल यूनिट्स तक, बराबर है। अब ये जो भी यूनिट्स हैं उनकी प्रायोरिटीज अलग-अलग हो सकती है, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट आपके यूनिट्स जो हैं वो वहां मौजूद होंगे, उन सब की जो है भैया प्रायोरिटीज अलग-अलग हो सकती है। मान लीजिए आपके पास बहुत सारी फंक्शनैलिटीज हैं जो कि रिक्वायर्ड है फ्रॉम your system, तो ऐसी कुछ फंक्शनैलिटी, ऐसा कोई प्रोसीजर हो सकता है, ऐसा कोई यूनिट हो सकता है जो कि भैया बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब ये तो चाहिए ही चाहिए, ये नहीं हुआ तो चलेगा लगता है तो, बट ये तो भाई मांगता ही है, ये तो चाहिए, ये तो एफिशिएंट होना चाहिए, बढ़िया तरीके से काम करना चाहिए, तो वो आप उसको हाई लेवल यूनिट कह सकते हो। मान लीजिए आपकी जो सिस्टम आर्किटेक्चर है उसके हिसाब से ये वाली जो यूनिट है ये आपकी बहुत प्राइम इंपॉर्टेंस होल्ड करती है, तो ये आपका हाई लेवल यूनिट हो गया। मान लीजिए एक ऐसा यूनिट है जो जिसके पास बहुत ज्यादा अथॉरिटी है, जिसके पास बहुत ज्यादा कंट्रोलिंग पावर है अदर यूनिट्स की, तो फिर आप उसको हाई लेवल यूनिट बोल सकते हो। तो ऐसे बहुत सारे अलग-अलग वे में जो है आप हाई लेवल यूनिट्स को, लो लेवल यूनिट्स को इंटरप्रेट कर सकते हो। तो मुद्दे की बात यहां पे क्या है कि आपको टॉप से डाउन जाना है, तो उसके लिए आपका सबसे पहले जो हाई लेवल यूनिट्स हैं वो तैयार होना जरूरी है। तैयार मतलब कोड होके, यूनिट टेस्टिंग होके तैयार होना इनका जरूरी है, तब जाके आप Integration Testing इनके ऊपर परफॉर्म कर पाओगे। उसके बाद आते हैं बॉटम अप में। बॉटम अप में कुछ नहीं होता, ऐसा होता है बस। बॉटम अप में क्या होता है कि आप लो लेवल यूनिट से शुरू करते हो, तो लो लेवल यूनिट्स, बहुत सारे आपके लो लेवल यूनिट्स होते हैं, उनका आप क्या करते हो, ग्रुप करते हो या फिर क्लस्टर बोल सकते हो आप कि इनका क्लस्टरिंग होता है, इनको क्लस्टर बनाया जाता है, इनको इंटीग्रेट किया जाता है और वही इंटीग्रेशन, वही क्लस्टर आपका ऊपर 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 बढ़ते जाता है हाई लेवल यूनिट्स की तरफ। तो यहाँ पे बुनियादी जरूरत क्या है कि आपके जो लो लेवल यूनिट्स हैं वो तैयार होने चाहिए, वो डेवलप्ड होने चाहिए, कोडेड होने चाहिए और टेस्टेड, यूनिट टेस्टेड होने चाहिए। उसके बाद आप उनके ऊपर काम करते हुए आगे ऊपर बॉटम से अप वाला जो अप्रोच है वो अप्लाई कर सकते हो। और मिक्स्ड वाला क्या है? मिक्स्ड मतलब इन दोनों का एडिशन, इन दोनों का एडिशन मतलब दोनों के जो अलग-अलग फायदे हैं, बेनिफिट्स है, उनका जो मिश्रण है वो आपको यहाँ देखने को मिलेगा। एक दूसरे के भैया जो भी ड्रॉबैक्स थे उनका कैंसिलेशन जो है वो आपको यहाँ पे इस मिक्स्ड या हाइब्रिड जो Integration Testing है उसमें आपको देखने को मिल सकता है। तो ये सारी तमाम बातें दोस्तों Integration Testing से रिलेटेड मैंने आप तक डिलीवर कर दिया। आपको अच्छे लगे होंगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, उससे भी ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। Thanks a lot दोस्तों फॉर वॉचिंग this video.